हाई एभरीवन बेलकम टू अकेमिस्ट्री तो देखो यह वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन स्टुडेंट सुदेट्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको प्रेस कर लीजिए तो देखो जो यह वीडियो है, इस वीडियो में आपको important topics हैं जो organic है, वो बताने वाली हूँ काफी students के मेरे पास messages आ रहे थे कि ma'am, आप बता दीजिए कि December से पहले आपके, आप कौन से कौन से हमें topics पढ़ा दोगे या complete करवा दोगे, तो मैंने आप देखो board पे लिखे हैं एक उस topics तो मैं आपको यह complete करवाने वाली हूँ, एक बार आप इसका screenshot ले लीजिए तो देखो मैं आपको यह नहीं बोल रहे हूँ, जो मैंने आप पे topics लिखेंगे, आपको वही-वही करने है अगर आप अपने according, कहीं भी book से पढ़ रहे हो, तो आप अपने according पढ़िए लेकिन जो मैंने आप topics लिखेंगे, आपको वह नहीं चोड़ने है देखो alternate years पर यहां से questions पूछे ही जाते हैं क्योंकि questions change हो जाते हैं लेकिन concept वही रहता है तो यहां से जो भी मैंने लिखा है बहुत ही important आपको नहीं चोड़ना है आपको बार बार बोल रही हूं आपको बिलकुल नहीं चोड़ना को करना है और अभी के लिए मेरा देखो जो जी योजी मैंने और आरेमेटिसिटी कंपलेट आपको पढ़ा दिया है जैन स्टूडेंट्स ने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो एक बर उसको जाके चेक कर ले होगे नेगिटिव हमारे कुशन क्यों होते हैं क्योंकि हम छोटे-छोटे जो बीसिक बाठ वो छोट जाते हैं तो इस जो इंपोर्टन्ट यहीं वाला पार्ट है आप जो इंप यह वाला पार्ट मैं आपको अच्छे से करवाँगे अभी के लिए मेरा मेन फोकस यहीं पर उसके बाद यह ऑप्टिकली एक्टिव और इनक्टिव बहुत इंप्पॉटेंट है हम यह भी करेंगे ठीक है उसके बाद जो इनटिक एक्सिस है इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगे बहुत ज्याधा इंपॉत है यहां से आल्टरनेटी यह पर यहां से जो कोशन को उसके बाद cramps anti-cramps ठीक है cyclohexane system और decaline system यह सारे important है जो मैंने आप पर topics लेके हैं मैं आपको सारे complete करवाने वाली हूँ जी योसी हमारा हो गया है और देखो काफी जो students है जिनको organic tough लगती है organic tough क्यों लगती है तो इसका main reason यह है क्योंकि organic में जो भी question कोशन आते हैं वो mix होके आते हैं ठीक है क्योंकि जो physical में जो physical में question पूछे जाते है physical और inorganic में question पूछे जाते हैं तो वह देखो अगर आप inorganic कोई चैप्टर ले लो सब्सक्वाडिनेशन है तो क्वाडिनेशन का अगर कोई भी question आ रहा है निकानना है तो आपको as it is नहीं पूछेगा कि आप simple compound दे देगा आप उसका आरेस नॉमन क्लेचर निकालो ऐसे नहीं पूछता है वो आपको कैसे पूछेगा दे दिया आप में कोई यह यह जो प्रोड़क्ट बनेगा आपको उसका निकानना है आरेस नॉमन क्लेचर तो इसलिए आपको सारा आना चाहिए और तो इसलिए टफ हो जाती है और गयनिक बट जो स्पैक्ट्रोस्कॉपी वाला पार्ट है अगर जो स्टूडेंट है और यानिक छोड़के जा रहा है वह अगर फिजिकल प्लस इन और गयनिक करके जाता है या और गयनिक बिल्कुल छोड़के जाता है तो मैं ऐसे बोलूंगे उनको कि प्लीज आप और और गयनिक ढम्ट छोड़के मच जाएं रहा है या को अलग है जहां से जो के सप्लिट रहा है या आफ जो एक प्लाने वालों सपेक्त्रोस्कोपी और गयनिक स्पेक्रोस्कॉपी आप इसमेंगे जिए जो चीनकशोपे जी व्य्वैय्य और आई आयार वैल्यू जो यह वैल्यू है यह तीनों आपको बहुत इंपोर्टेंट यह तीनों आपको याद होनी चाहिए अगर तीनों में से अगर आपको एक वैल्यू भी याद नहीं अगर आप सपोस्ट करो आपको केमिकल शिप्ट की जो वैल्यू याद नहीं अगर आ इसके आना चाहिए सेकेंड डाइप के जो गोशन आते है वह सिगनल्स पे किस नंबर ऑफ सिगनल्स के लिए आपको PUSP प्लेन ऊप्स्मिट्री प्लेन ऊप्लेन आपको लगानी आना चाहिए उसके बाद आपको देखना न चाहिए नहीं है कौन से डिस्टिंक्ट है तो आपको वह भी आना चाहिए उसके बाद देखो जो मास्ट स्पेक्ट्रोस्कोपी वह में आपको करवाऊंगी बड़ जो एने मार है ने मार बहुत ही इंपोर्टेंट है उसमें एक नए टाइप का जो आप कंसेप्ट पूछने लगे वह आपको यह भी करवाऊंगी ठीक है हम सारे टॉपिक्स यहां पर पढ़ेंगे अभी के लिए मैं आपको इंट्रमेडियर से इंपोर्टन डियेजंट और इंपोर्टन नेम रियाक्शन करवाने वाली हूं ठीक है तो इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि यहां से अग आँगे लेकिन अगर आप खुछ से पढ़ना चाहते हो तो मैं जो क्लीटन की भूक है वहां से आपको पर सकते हो सब्स् duda कनेशन और बेंगो पढ़ेंगे तो यह वी मैं आपको complete पढ़ाऊंगे उसके बाद जो परिसाक्लिक है परिसाक्लिक मैं आपको परवाऊंगे परिसाक्लिक बहुत ज्यादा important है बहुत ही important है यह हर वांक्षंट में लग जाता Legion रिसाइकलिक हर कोशन में लगा देती है इसका कंसेप्ट तो यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाती है यह करनी करनी है देखिए उसके बाद है हेट्रोसाइकलिक फोटोकेमिस्ट्री बायो मॉलीकुल और अमीन वैसेट्स ठीक है मैं यह नहीं बोलूंगे कि मैं आपक अगर लेकिन मेरे पास टाइम रहा तो मैं जुरूर करवा दूंगी क्योंकि मुझे अभी फिजिकल भी करवानी है और इन और गैनिक के वी जो चाप्टर से काफी बड़े बड़े चाप्रस है तो मैं आपको उसके बीस आप्रेट से वीडियो बना दूंगी कि मैं आपको तक कौन से कौन से टॉपिक्स करवाने वाली हूं लेकिन इसकी शुरेटी नहीं दूंगी कि आप अपने इस आप से चाप्रस पढ़ लेना ठीक है बाकी मैं आपको सारा कंप्लेट करवा दूंगे यहां पर ठीक है अभी के लिए मैं आपको इंटर्मिलेट इंपोर्टन र पार्ट है यह वाला करवा दूंगे परिसाइकलिक पढ़ लेंगे और यह वाला पार्ट आपको मैं शॉरेटी नहीं दे रही हूं कि मैं दिसंबर तक करवा दूंगे इसके बाद मैं फिजिकल स्टार्ट करूंगे ठीक है और बाकि जो इंपोर्टन रिएजेंट्स है Thank you so much for watching